Hello friends, welcome to your YouTube channel Fintech. Fintech channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम कुछ स्टॉक के बारे में बात करेंगे जिनमें हमें एक उछाल भी देखने को मिला है और कुछ स्टॉक में हमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट भी देखने को मिल रही है। सारी चीज़ को डिटेल में डिस्कस करेंगे, आखिर गिरावट हो रही है तो क्यों हो रही है और अगर हो रही है तो वहाँ पे हम क्या करें, क्या उन स्टॉक्स को बेच दें या फिर जो स्टॉक्स बहुत ज़्यादा भाग रहे हैं उनमें हम प्रॉफिट बुकिंग कर लें। सारा सब कुछ इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। But before that, if you are first in the channel and have not subscribed our channel, then this is the right time. Subscribe the channel with the bell icon. IPO से रिलेटेड, Stock Market से रिलेटेड और Mutual Fund से रिलेटेड ऐसी बेहतरीन और शानदार वीडियो को सबसे पहले एक्सेस करने के लिए। चलिए बिना किसी देर के वीडियो को कर लेते हैं शुरू। चलिए अब बात करें यहाँ पे DEEPAK NITRITE की, तो ये न्यूज़ आप देख सकते हैं 14 दिसंबर की न्यूज़ है। और यहाँ पे अगर न्यूज़ की हम डिटेल में जाएं तो आप देख सकते हैं कि कंपनी की यहाँ बोर्ड मीटिंग होने वाली है रिलेटेड टू यहाँ पे जो ये फंड रेज करने वाले हैं उससे रिलेटेड ये एक हमें हमें एक न्यूज़ देखने को मिल रही। काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है। ये न्यूज़ दिखा रही है कि कंपनी का मैनेजमेंट जो है तो कितना यहाँ पे पॉजिटिव है, अपने कंपनी के एक्सपेंशन को लेकर के, कैपेक्स को लेकर के कितना सॉलिड इनका यहाँ पे मैनेजमेंट हमें देखने को मिलता है। आज के अगर हम इसमें ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो ऑलमोस्ट इंटरडे में हमें 2% का यहाँ पे इस स्टॉक में जो है तो हाई लगाते हुए देखने को मिला है। और अगर क्लोजिंग की बात करें तो आप देख सकते हैं 2340 की क्लोजिंग है, ऑलमोस्ट 1% का अप जो है तो प्रीवियस क्लोजिंग से हमें देखने को मिल रहा है। कंपनी जो है तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे करेक्शन आपको दिखा चुकी है। यहाँ पे आप मान सकते हैं ऑलमोस्ट जो है तो 33% का ऑलमोस्ट यहाँ पे करेक्शन इस स्टॉक में हमें देखने को मिला है। कंपनी के अगर यहाँ पे बिजनेस की बात करें तो ऑलमोस्ट 70% का जो मार्केट का कैप्चर है इंडिया में, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं सोडियम नाइट्राइट और सोडियम नाइट्रेट के बिजनेस में हमें देखने को मिलता है। वहीं अगर हम इनके फिनॉल और एसीटोन के बिजनेस की बात करें तो वो भी इंडिया में लगभग 75% का मार्केट का कैप्चर हमें देखने को मिलता है। एशिया में ये कंपनी जो है तो ग्लोबली फिनॉल के यहाँ पे बिजनेस के लिए यहाँ पे ग्लोबली जानी जाती है। तो कंपनी का आप देख सकते हैं कि बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है, मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है और यही रीज़न है कि कंपनी जब इतनी ज़्यादा गिरावट में आई थी तो ऐसी कुछ कंपनियां हैं, चाहे वो DEEPAK NITRITE हो, चाहे वो यहाँ पे आरती इंडस्ट्रीज़ रही हो, नवीन फ्लोरीन की बात कर लें जो एक डेट फ्री कंपनी है, तो इस तरीके की कंपनी को आपको फियर जोन में जो है तो डरना नहीं है, ऐसी कंपनियों को उठाते रहना है। यही रीज़न है 2000 के लेवल की बात कहें या 2500 के लेवल की बात कहें, यहाँ पे ये 2500 का लेवल, तो ये इन लेवल्स पर भी मैंने बोला था कि आप इसमें उठा सकते हैं। अगर आपके पास एवरेजिंग 2500 की है तो आप स्टॉक को आराम से होल्ड एंड कंटिन्यू करिए। आने वाले टाइम में आपको एक अच्छा रिटर्न मिलेगा, बस थोड़ा सा पेशेंटली आपको इसको होल्ड करना होगा।
चलिए बात करते हैं यहाँ पे एसबीआई कार्ड की। कंपनी की अगर हम बात करें तो सेकेंड लार्जेस्ट यहाँ पे मार्केट कैप्चर देखने को मिलता है अगर हम क्रेडिट कार्ड के सेगमेंट की बात करें, और कंपनी फंडामेंटली काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिलती है। बावजूद इसके इस स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा आपको यहाँ पे गिरावट देखने को मिल गई है। आप देख सकते हैं ये जो गिरावट है ये लगभग अप्रैल के महीने में ये जो लो लगा था फाइनली उस लो को इसने अभी हाल फिलहाल में टच कर दिया है। आरएसआई की यहाँ पे बात करें तो 29 का आरएसआई चल रहा है, जो कि बताता है काफ़ी ज़्यादा ओवरसोल्ड हो गया है। इसके दो रीज़न जो हैं तो काफ़ी क्लियर यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, जो शायद इसकी गिरावट के लिए काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हैं। आप यहाँ पे वॉल्यूम भी देख सकते हैं, वॉल्यूम एवरेज से यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा तो नहीं बट फिर भी एवरेज से हमें थोड़े से ज़्यादा वॉल्यूम्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, जो इस गिरावट के लिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल हैं। चलिए अब अगर रीज़न को यहाँ पे डिस्कस करें तो सबसे पहला जो रीज़न मुझे समझ में आ रहा है गिरावट के पीछे, वो ये एक रीज़न ये हमें देखने को मिलता है, क्योंकि कोई भी क्रेडिट कार्ड कंपनी जो है तो अभी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं करती है अपने क्रेडिट कार्ड पे। वहीं एसबीआई कार्ड की हम बात करें तो इसने जो है तो अभी एक नया चार्ज जो है इम्पोज कर दिया है अपने कस्टमर पर, और वो है कि ईएमआई पे नाइन्टी नाइन रुपीज़ प्लस जीएसटी का एक्स्ट्रा चार्ज इसने अपने कस्टमर पर इम्पोज कर दिया है, जो कि मुझे लगता है ऑल दो कंपनी के लिए पॉजिटिव है, बट अगर कस्टमर पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, चूंकि कंपनी के पास मोनोपोली नहीं है, कंपनी के पास कोई मोट नहीं है बिजनेस में, और उसके बावजूद चूंकि किसी भी क्रेडिट कार्ड कंपनी ने ये चार्ज इंपोज नहीं किया है, तो इनका इस तरीके से चार्ज इंपोज करना कहीं ना कहीं मेरे हिसाब से थोड़ा सा नेगेटिव सेंटिमेंट बनाता है। और यही रीज़न है कि इस न्यूज़ के बाद से एक अच्छी गिरावट देखने को मिली। अभी हाल फिलहाल में एक और ज़्यादा गिरावट हुई है, उसका रीज़न जो है दूसरा जो मुझे देखने में समझ में आ रहा है वो यहाँ पे एमडीआर का जो रेट है उसमें रिडक्शन जो है तो हमें देखने को मिल रहा है। एमडीआर क्या होता है? एमडीआर होता है merchant discount rate. Merchant discount rate usually होता है जब भी आप पीओएस में अपने क्रेडिट कार्ड से ट्रांजैक्शन करते हैं, जैसे आपने कुछ ट्रांजैक्शन किया, सपोज करते हैं हज़ार रुपये या एक लाख रुपए, जो भी ट्रांजैक्शन करते हैं उस पर क्या होता है कि मर्चेंट को कुछ जो है तो वहाँ पे चार्जेस पे करने होते हैं जो जिस भी कार्ड के अगेंस्ट उसने ट्रांजैक्शन किया है। सपोज करें एसबीआई कार्ड के अगेंस्ट किया है तो उनको चार्जेस जो है एसबीआई कार्ड को कुछ देने होते हैं, जिससे एसबीआई कार्ड जैसी कंपनियों के वहाँ पे रेवेन्यू जनरेट होते हैं। तो आरबीआई ने अभी यहाँ पे एक डिसीजन दिया है कि वो इस एमडीआर को कम करने वाले हैं, जिससे यहाँ पे इनके रेवेन्यू में जो है तो एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ने वाला है, which is also another point which is giving a negative impact on this stock. और यही रीज़न मुझे समझ में आ रहा है कि स्टॉक जो है इतना नीचे तक चला गया है। अब बात करें अगर यहाँ पे स्ट्रेटजी की, तो इस स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स रहे हैं। जिनके पास ये स्टॉक है, चाहे वो ऊपरी लेवल पर लिए हों या नीचे के लेवल पे लिए हैं, मेरे हिसाब से आप इसमें होल्ड एंड कंटिन्यू करिए। कंपनी अच्छी है। और क्रेडिट कार्ड की अगर पेनिट्रेशन की बात की जाए तो आज अगर हमारी कंट्री में आप देखेंगे 300 में से 100 लोगों के पास आपको क्रेडिट कार्ड देखने को मिलेगा। लेकिन वहीं अगर हम डेवलप्ड कंट्री जैसे यूएस की बात करें तो वहाँ 100 लोगों में से आपको 300 के मतलब 100 लोगों में 300 क्रेडिट कार्ड मिलेंगे, यानी पर एक बंदे के पास आपको जो है तीन क्रेडिट कार्ड देखने को मिलते हैं। तो ये एक क्रेडिट कार्ड का पेनिट्रेशन देखने को मिलता है। जैसे जैसे आपका पर कैपिटा जो है तो इनकम इम्प्रूव होती है, कंपनी माफ़ कीजिएगा, जैसे जैसे देश की इकोनॉमी इम्प्रूव होती है तो इन चीज़ों का भी पेनिट्रेशन बढ़ेगा। तो आगे आने वाले टाइम में नो डाउट कंपनी अच्छा कर सकती है। तो लॉस में बेचने की सलाह नहीं है, आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। बाकी जो लोग फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं, चाहे स्विंग ट्रेड की बात हो या लॉन्ग टर्म की, मेरे हिसाब से ये लेवल काफ़ी अच्छा है, काफ़ी प्रॉमिसिंग लेवल है। ऐसे लेवल इन स्टॉक में आते नहीं हैं ईजिली। थोड़े ये आपको मीडियम टर्म तक हो सकता है कि थोड़ा सा बेरिश स्टॉक देखने को मिले, बट लॉन्ग टर्म के अगर पर्सपेक्टिव है तो आप यहाँ पे पोजीशन बना सकते हैं। चलिए बात करते हैं आईएक्स की। दोस्तों आईएक्स हो गया आपका, सीडीएसएल हो गया, ये कुछ ऐसी कंपनियां हैं जहां आपको ये नहीं देखना है कि अब यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लें या यहाँ पे अब लॉस बुक कर लें, क्योंकि ये एक ऐसी शानदार कंपनियां हैं, मोनोपोली कंपनी हमें देखने को मिलती है। और अगर इनके बिजनेस मॉडल की ग्रोथ की बात किया जाए तो वो आपको इस तरीके से एक्सपोनेंशियल ग्रोथ जो है देखने को मिलेगा। तो ऐसी कंपनियों में आपको मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए जाना चाहिए और कभी प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोचना नहीं चाहिए। उसका रीज़न ये है कि जैसे for for example C D S L की बात करें, जिस तरीके की रैली दिया है तो लोग अब उसमें ये सोच रहे हैं कि एंट्री कहाँ करें, और जिनने प्रॉफिट बुक किया है डेफिनेटली वो लोग इस चीज़ को रिग्रेट कर रहे होंगे। सेम सा सिचुएशन आपको यहाँ पे आईएक्स में भी देखने को मिलेगा। कंपनी फिर मैं वही कहना चाहूँगा कि कंपनी में पोटेंशियल ग्रोथ बहुत ज़्यादा है और इसने प्रूव भी किया है अभी कुछ महीनों में। और इसकी रैली को देखिए, जिनने प्रॉफिट बुकिंग की है डेफिनेटली उनको यहाँ पे रिग्रेट ज़रूर हुआ है। अब चूंकि स्टॉक इतना ज़्यादा भागा है तो थोड़ा सा तो वो संभलेगा, थोड़ा सांस लेगा, फिर उसके बाद एक और रैली आपको देखने को मिलेगी। बाकी अगर हम यहाँ पे इसके रेजिस्टेंस की बात करें, आप देख सकते हैं 300 में काफ़ी स्ट्रॉन्ग यहाँ पे हमें रेजिस्टेंस देखने को मिलता है, लेकिन जिस दिन ये ब्रेक होगा उस दिन स्टॉक जो है बहुत गजब की रैली करके आपको दिखाएगा। यहाँ पे अगर हम इसके टेक्निकल चार्ट की बात करें तो आप देख सकते हैं कि एक डब्लू पैटर्न यहाँ पे बनता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, जहाँ पे इसका जो सपोर्ट है ऑलमोस्ट आपको 235 के आसपास देखने को मिलता है। हो सकता है कि ये जो है तो अपना सपोर्ट 250 के आसपास ले ले और फिर भी अगर गिरता है तो एक सपोर्ट ये यहाँ पे ज़रूर लेता हुआ आपको देखने को मिल सकता है। तो ये स्टॉक अगर आप लिए हुए हैं मेरे हिसाब से होल्ड एंड कंटिन्यू करिए, आप वेट एंड वॉच कीजिए। थोड़ी हो सकता है जिस जिस तरीके से सीडीएसएल ने अभी एक थोड़ा सा पेशेंस टेस्ट किया है, बट उसके बाद आप देख सकते हैं कंटिन्यूसली हमें उसमें रैली देखने को मिली है। इस स्टॉक में भी, इसके बिजनेस में भी उतना ही पोटेंशियल हमें देखने को मिलता है। कंट्री के देखिए अगर हम पावर पेनिट्रेशन की बात करें तो 6% का हमें पेनिट्रेशन देखने को मिलता है।
जबकि हम बाकी अगर डेवलप्ड कंट्रीज़ की यूएस, जर्मनी जैसी कंट्रीज़ की अगर हम बात करें तो वहाँ ऑलमोस्ट थर्टी से लेकर के एट्टी परसेंट का पावर पेनिट्रेशन हमें देखने को मिलता है। यानी कंपनी यानी कि कंट्री की इकोनॉमी में जैसे जैसे ग्रोथ होगी पावर का पेनिट्रेशन बढ़ता जाएगा, पावर के ट्रेडिंग ज़्यादा बढ़ते जाएंगे और उस तरीके से इनके रेवेन्यू और प्रॉफिट बहुत शानदार तरीके से बढ़ते हुए दिखेंगे। तब आपको ये स्टॉक जो है यहाँ से बहुत ज़्यादा आसमान की ऊंचाइयों को छूता हुआ भी देखने को मिलेगा। जैसे अभी की हाल हाल फिलहाल की बात करें तो सी डी एस एल हमें देखने को मिल रहा है। सपोर्ट की अगर बात किया जाए तो यहाँ पे 260 का एक सपोर्ट देखने को मिलता है, फर्दर 250 पे आपको देखने को मिलेगा और उसके बाद अगर गिरावट होती है तो 235 और 233 का एक शानदार यहाँ पे सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे इन लेवल्स पर आप चाहें तो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में एवरेजिंग कर सकते हैं और कोई अगर एंट्री लेना चाहता है तो इस लेवल पर भी वो एंट्री ले सकता है। मेरे हिसाब से ये जो 225 का एक लेवल है ये काफ़ी अच्छा लेवल देखने को मिलेगा। यहाँ पॉसिबिलिटी नहीं है इस स्टॉक के आने की और अगर गलती से मिलता है तो दोस्तों ये लेवल मिस नहीं करना है। यहाँ पे एक अच्छी क्वांटिटी में आप इसको दबोच सकते हैं। चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। इन्हीं शब्दों के साथ इस वीडियो के एंड में अगर आपको ये कंटेंट पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आपका हर एक सब्सक्रिप्शन मुझे इस तरीके का क्वालिटी कंटेंट आपके साथ शेयर करने के लिए मोटिवेट करता रहता है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.